तो फॉर्सली वेल्कम चो आई दॉबना मुबस्विक पर कॉन्रेशन फिनाले वीड में पहुच गए और कितना एक्साइटमेंट है बहुत एक्साइटेड है और बहुत खुशकिस्मत समझते हैं कि हम यहां तक पहुच गए हमारी जर्नी छोटी रही लेकिन इस छोटी जर् पहुच है जब आम लोग आते हैं तो अल्ड़ी एक नो लेवल बन चुका था एक कॉंपटिशन लेवल हाय था तो उस वीच में आना किसना था था बहुत तफ था उस लेवल को मैच अप करना बहुत था क्योंकि मेरे कोई डांसिंग वर्क्शॉप नहीं वे थी और फिर्स लेवल उसमें हमें थोड़ा वक्त लगा बट एवरी वीक वीच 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 नहीं तो बेटर देला सब्सक्राइब तो यह जब पर नहीं करते हैं तो कि वह प्रफॉप नहीं पर अब जब पहली बार नुचे पदा च्रण रहा था रहा था रिच्छ के वहां क करती है कैसे करती है मैं एक वीच वीच उनके देखे तो मुझे लगा यहां मतलब दांस तो करते हैं अभी देखा जाता कितना डांस जब मैं उनके पास पहली बार मिला उन्होंने उन्हों अभी भी आदी पाली रियसल तो मैं आई वेंट तू हॉल दो बज़े कुछ तो मुझे पहले दिन पता चल गया था कि यह बंदी बहुत हार्ड वर्क ही है मतलब काम के लिए कभी उना नहीं करेंगे तो मैं पहले दीन ही जान लिया किया ऐसे होना चाहिए कंटेस्टन जो हार्ड वक करें आट सिट बाकी सब मैं देख लिए तो यही है फिर जो कुछ आप द बहुत जादा इस वरी ग्राटिफाइंग जब उनको हमारा टांस मतलब हमारा एक्ट लैंड कर जाता है क्योंकि डांस एक चीज होती पर विवेक रिशी जैसे कोरियोग्राफ करते वो एक एक पूरे एक्ट का एक एमोशन होता है वो एमोशन जब लैंड कर जाता है वो करते उस कमरे में बैठी रहोंगी जहां मातुरी दिक्षित बैठी होंगी I still can't make sense of it कि वो मेरा नाम लेती है मुझसे बात करती मुझे नहीं समझ में आता कि वो मुझसे बात क्यों कर रही है वो तो मातुरी दिक्षित है तो उनों इक मुस्वानों को भूशन है कि आपी न कि अज़ा नहीं किये थे कि उसकी चिंगारिया मेरी तरफ ही उठके आएंगी तो फर्स्ट डिए जब हम रहास कर रहे थे तो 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 उस दिन मुझे बहुत डर लगा था कि थोड़ा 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 कि मुझे पता नहीं था कि यह जाएंगे कैसे और क्या होता है यह उ तो मतलब चाहिए वो हाइट से हो या कोई और फायर हो यह बहुत ख्याल रखा जाता है तो पाइरो के साथ उसके अटेंदेंस भी थे टुक केर अवरीधिंग लेकिन और जो वो मेरा प्रॉप था द्रागन स्टाफ वो उन पाइरो और बैटरी की वज़े से हैवियर भी हो ग अपिले तो इस नोट इजी बट जैसा मैंने सोचा था उससे कहीं जादा बहतर यह जर्नी है और यूँ उनली फाइंड आफ्टर दूहिंग देशो क्योंकि जैसा सोचना कि आप जहलक करेंगे और एक्चुली जहलक करना बहुत अलग होता है क्योंकि हमें दिन पर दिन करना करना है और हम इस बार प्रचप करने है जब मैंने सूचा था कि में जलक करूंगी मुझे लगा था कि इतल भी डांसिंगा अटा फ्रेंड संगी कर मुझे तो आता है डिक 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 डिपिंग करूंगी मस्त एक दम मजे आएंगे बर ऐसा नहीं है हर हफते आपको या इस जलक दिक राचा आप Okay, Khatro, CC for you or Khatro? None of it is easy. Why? Because... But you're doing very good. तो हमें भी बहुत अच्छा के, आपे भी अच्छे करे रहे हो? Haan, नहीं मतलब, जिसे Khatro में, तो बहुत डर लगता था. But, both I like for very different reasons. Khatro I like because I made very good friends there. Jhalak I love because of the kind of dancing we are doing. And of course I've made friends here also. इसलिए सब वोलती हुएके लिए कि इतना भी दर्द हो चोट लगे, कुछ भी हो, मुझे डांस करने को मिल रहा हु, मेरा काम है, वह वह काम है तान्स करना है, मैं कभी नहीं जिंदिक में तो महनी सीखूंगी मतलब मैं हर हफ़ते कुछ सीख रही हूँ मतलब उससे जादा फॉर्चुनट कुछ हो इनी सकता कोई डांस कौम है जो आप और सिखना है या उसमें दिलचप से इसारे सारे अब भॉट संप, क्या सिखना अपको? सारे, सारे सिखना है, हमें और एक जलग करना पड़ेगा, तो हम पुला सिखेंगे. जैसे विवेक करते हैं वैसे करना है तो मैं करके ही बता दून परादिने सिखाने ने जिए पाहों कि दर ज़स्यान है तो आप कितने आसाने से कर लेते हो वैसा ही है आप रोज रोज करोगे तो ईजिए से आप ड्राइगन स्टाफ करते हो मखन जैसा यह सेम चीज आप करते रहोगे हो जाएगा सब कुछ पहली बात तो बहुत हाड़ वक करें सेकेंड दिंग बहुत स्मीट है तिसरी वह पहले ना इकसा फैमिली जैसा एक दोस जैसा वह सबको सहमाल के चलती है और लिकके चलती था कि वह वाइब अच्छी बनी रहे और हम जो कुछ भी बनाय क्रिएट करें तो वह साथ में बड़ी पॉजिटिबली क्रिएट हो तो तीन चीजे है जो बड़ी अच्छी लगती मु अच्छा है और I think he's a very good teacher मतलब एक होता है कि आपको बता सिखाते हैं लोग ऐसे करने और एक डॉक्टर जैसी कॉलिटी हैं में कि अच्छा आप यह गलत करें हो तो और आप मेरी बॉड़ी के हिसाब से वह डेक्ट करते हैं कि आपकी बॉड़ी ना ऐसे मुव करें इसलिए यह step सही नहीं हो रहा है मतलब वह बहुत ही minute चीज है बट वह पकड़ लेते हो और उससे ना बहुत बहुत ऐसे मुझे लगता है बहुत बड़ी problem है पर वह ऐसे मुझे से आसान हो जाती है So I think these three One message for the audience Thank you Thank you so much for making us reaching the finale आप टॉफी जिता दो यार Vote कर दो Support कर दो इतना प्यार दे दो ताके इस टॉफी यह जो दिख रहे ना वैसे एक टॉफी हाथ मेरे बस Thank you so much guys and all the best Thank you so much